आज की वीडियो में मैं आपके लिए Kitchen Tips के साथ बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर लेके आई हूँ, जिसे मैं घर में बनाऊँगी बेकार चीज़ों से, जो आपको रोज़ यूज में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। घर और किचन को क्लीन रखने के लिए हम इस तरीके के फिनाइल का यूज करते हैं, मगर जब फिनाइल ख़त्म हो जाता है तो हम इसके डब्बे को फेंक देते हैं, जो हमारे बहुत ही काम का होता है। तो एक बार इस वीडियो को देखने के बाद आप इसे कभी भी नहीं फेंकेंगी। तो सबसे पहले हम स्केच पेन से इस डब्बे के ऊपर इस तरीके से मार्क लगाएंगे। जहाँ से हमें इसमें कट लगाना है वहाँ से पहले मार्क लगा देंगे ताकि काटने में सुविधा होगी। तो ये हमने इस पे मार्क लगा दिया है, ये देखिए। अब इसे हम काटेंगे। तो इसे काटने के लिए अगर आपके पास इस तरीके का कटर है तो आप इसे काटें, नहीं तो चाकू को गर्म करके उससे भी आप इसे काट सकती हैं, आसानी से कट जाएगा। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगेगा, यूजफुल लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको रोज़ ऐसे ही यूजफुल टिप्स और ऑर्गेनाइजर बनाने के आइडिया मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस बॉटल को कट कर लिया है। अब ऊपर वाले हिस्से को साइड में रख देती हूँ, बाद में यूज करेंगे। और नीचे वाला जो हिस्सा है ना, ये देखिए कुछ इस तरीके से हो गया है। अब जहाँ से हमने इसे काटा है वहाँ से ये थोड़ा सा ऊपर नीचे है, तो उसे कट करके स्मूथ कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसको काट लिया है। अब चलिए इसे मैं आपको यूज करके दिखाती हूँ। तो उसके लिए आप अपने बर्तन धोने के डिश वॉश को, स्क्रबर और ब्रश को इसमें रख सकती हैं। तो जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाता है और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरीके के पुराने ब्रश का हम यूज करते हैं अपने कुछ बर्तनों को धोने के लिए। तो इस तरीके से इसमें रख दें, ये गिरेंगे भी नहीं। तो है ना कमाल का आइडिया। आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही यूजफुल लगेगा। बॉटल के ऊपर वाले पार्ट को जो हमने रखा था उसका भी हम यूज करेंगे। तो ये जो हैंडल वाला पार्ट है ना, इसके ऊपर से हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। तो इसे हमें यहाँ से कट करना है। तो पहले इस तरीके से स्केच पेन से निशान ज़रूर लगा लें, काटने में आसानी होगी और आपको अनुमान भी लग जाएगा कि हमें कहाँ से काटना है। अब निशान लगाने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि आप इस तरीके से कटर से काटें या फिर चाकू को गर्म करके भी आप इसे आसानी से काट सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से करिएगा।
तो यहाँ पर हमने इसके हैंडल को काट कर निकाल लिया है। अब इसे भी काट कर थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसको निकालते हैं, काट कर अलग करते हैं, तो उस टाइम पर ये थोड़ा सा ऊपर नीचे कट जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको कट करके स्मूथ कर लिया है। अब ये हमारा एक तरह का ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार है। तो इसे मैं अच्छे से धो लेती हूँ और यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब आप इसे से इस तरीके की चीज़ों को निकालने के लिए यूज़ कर सकती हैं। साथ ही साथ अगर आपको इसको छोटे मुंह के बर्तन में डालना है तो जब ऐसे डालेंगे ना तो ये बाहर गिरेगा। तो आप क्या करें, एक साइड से इस तरीके से उठाएं और दूसरे साइड से इस तरीके से छोटे मुंह के बर्तन में डाल दें। बहुत आसानी से ये चला जाएगा, बिना बिखरे बिना गिरे। तो यहाँ पर मैंने इसको डालकर दिखाया है। अगर आपको पानी या तेल को भी बॉटल में डालना है, छोटे मुंह के बॉटल में, तो आप इसको इस तरीके से लगाकर डाल सकती हैं। बहुत आसानी से चला जाएगा, बिल्कुल भी पानी नहीं गिरेगा। तो ये देखिए हमने इसमें डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि सरफेस पर एक बूंद भी पानी नहीं गिरा है। तो ये बहुत ही काम का है, मगर ध्यान रखिएगा इसे हमें बहुत अच्छे से धोकर सुखा लेना है धूप में। झाड़ू का यूज हम रोज़ करते हैं अपने घर को साफ़ रखने के लिए, मगर झाड़ू को भी तो साफ़ करना ज़रूरी रहता है ना। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको झाड़ू को साफ़ करने का तरीका बताया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि झाड़ू को सूखने में ज़्यादा टाइम लगता है तो उसे जल्दी से कैसे सुखाया जाए। तो झाड़ू को धो ले, उसके बाद थोड़ा सा इसे खड़ा कर दे। जब इसका पानी निकल जाए उसके बाद आप ले लें इस तरीके का क्लचर, जो हम अपने बालों में लगाते हैं वही पिन लेना है और क्लचर को क्या करना है कि झाड़ू में लगाना है। तो उसके लिए झाड़ू के थोड़े-थोड़े पार्ट को इस तरीके से अलग करेंगे और इसमें इस क्लचर को लगा देंगे। अलग करने से क्या होगा कि झाड़ू के अंदर तक हवा आसानी से पहुंच जाएगा, जिससे झाड़ू जल्दी सूख जाएगा। अगर झाड़ू को सूखने में एक घंटा लगता है तो आप इसे लगाकर रखेंगी तो आधे घंटे में झाड़ू सूख जाएगा। तो इस टिप को आप ट्राई करके देखिएगा। अगर आप इसे नहीं लगाना चाहती हैं तो यहाँ पर आप क्लोथ पिन का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इस तरीके के छोटे-छोटे पिन को अगर हम इधर-उधर रख देते हैं तो ये ड्राव में बहुत ज़्यादा बिखर भी जाते हैं और जल्दी से मिलते नहीं हैं।
तो जब हम क्रीम ख़रीदते हैं तो इस तरीके के बॉक्स में आता है और जब क्रीम ख़त्म हो जाता है तो हम इसके बॉक्स को फेंक देते हैं। तो फेंके नहीं, इसे अच्छे से धोकर सुखा लें। उसके बाद आप अपने सारे सेफ्टी पिन को इसके अंदर रख दें या फिर इस तरीके की और भी छोटी चीज़ों को आप इस तरीके के क्रीम के बॉक्स में रख कर ऑर्गेनाइज़ कर सकती हैं। ऐसे रखने से इनके लिए एक परफेक्ट जगह भी मिल जाता है और इधर-उधर बिखरता भी नहीं है। जब ज़रूरत होता है तो फटाफट मिल जाता है। कभी ऐसा होता है कि हम चूड़ी पहन तो लेते हैं, मगर हाथ में जाने के बाद उसे जब हमें निकालना रहता है तो वो जल्दी से निकलता नहीं है। कांच की चूड़ियाँ तो टूट भी जाती हैं और टूटने के बाद वो हाथ में लग भी जाती हैं। तो आपको अगर चूड़ी निकालना हो और चूड़ी की साइज़ छोटी हो तो आप ऐसे नहीं निकालें। आप इस टिप को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही यूजफुल है। मैं इसे खुद ट्राई करती हूँ, आप भी ट्राई करके देखें, आपको भी ये बहुत ही यूजफुल लगेगा। तो उसके लिए एक पॉलीथीन ले लेंगे जिसमें हम सब्जी या फ्रूट लेके आते हैं, वही पॉलीथीन लेना है और उसे हाथ में इस तरीके से पहनकर पॉलीथीन के दोनों हैंडल को चूड़ी के अंदर से ऊपर की साइड खींच लेंगे। उसके बाद पॉलीथीन के दोनों हैंडल को चूड़ी के ऊपर से नीचे की साइड खींचना है, इस तरीके से। धीरे-धीरे इस तरीके से खींचते जाएं। जब चूड़ी थोड़ा सा नीचे आ जाए उसके बाद दोनों हैंडल को एक साथ पकड़कर इस तरीके से खींच लें। पूरा चूड़ी एक साथ हाथ में से निकल जाएगा। आपकी एक भी चूड़ी टूटेगी भी नहीं और आपके हाथ में लगेगा भी नहीं। आप चाहे तो इसी पॉलीथीन में चूड़ी को रैप करके रख भी सकती हैं। बहुत ही यूजफुल टिप है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा।